Hey everyone, welcome back to our YouTube channel my exam study. दोस्तों, आज के reasoning के वीडियो में बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, figure counting है। और इसके पहले मैंने figure counting के करीब तीन वीडियोस दे चुके दे चुकी हूँ मैं, और ये हमारा चौथा वीडियो है। इस वीडियो में गाइज हम लोग वर्ग के अंदर वर्ग कैसे ज्ञात करें या फिर आयत के अंदर वर्ग कैसे ज्ञात करें, इनके बारे में जानेंगे। कई बार एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। तो दोस्तों, जो हमारा पहला क्वेश्चन आप देख पा रहे हैं कि हमें इस चित्र में टोटल वर्गों की संख्या ज्ञात करनी है। तो इसे ये जो चित्र है आपका बहुत ही छोटा है, आप इसे काउंट कर सकते हैं। चलिए हम लोग काउंट करके देखते हैं। One two three four five six seven eight nine, ये पूरा बड़ा वाला वर्ग, टेन इलेवन ट्वेल्व थर्टीन और फोर्टीन। तो इस तरह से हमने देखा कि ये जो हमारा फिगर यहाँ पे दिया हुआ है इसमें टोटल चौदह वर्गों की संख्या है। लेकिन दोस्तों, जब इस फिगर को थोड़ा और बड़ा कर दिया जाता है और उसके बाद हमसे ये कहा जाता है कि इस चित्र में टोटल वर्गों की संख्या ज्ञात करिए, तो हमारे लिए ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। और जाहिर सी बात है कि exam में आपको इजी क्वेश्चन तो मिलेंगे नहीं, छोटे क्वेश्चन तो मिलेंगे नहीं। तो इसका तरीका क्या है, ट्रिक क्या है, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। दोस्तों चलते हैं, शुरू करते हैं हमारे पहले एग्जाम्पल जिसे हमने लिया था, ताकि आपके लिए उसे समझना आसान हो जाए। जब इस तरह का कोई भी फिगर आपके सामने बना हुआ रहे कि वर्ग के अंदर वर्ग कैसे ज्ञात करना है, तो सबसे पहले हम उसकी नंबरिंग कर लेंगे। किस तरीके से, आप गौर कीजिएगा। एक, दो, तीन, ठीक है। हमने इस तरह से इधर की ओर नंबरिंग कर लिया। अब हम नीचे की ओर नंबरिंग करेंगे। वन तो यहाँ है ही, टू और थ्री, और इस तरह से हम लाइन खींच देंगे। ये लाइन आप नहीं भी खींच सकते हैं, मैंने आपको समझाने के लिए यहाँ पे बताया है। अब जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट होगा वो क्या होगा, तो दोस्तों आप लोगों ने देखा कि हमने तीन को तीन से, दो को दो से और एक को एक से इस तरीके से लाइन मिलाया। तो हमें अब कर देना है मल्टीप्लाई। तो हमने कर दिया मल्टीप्लाई, तीन गुने तीन नौ, दो गुने दो चार, और एक तो था ही, एक इधर से भी आया और एक इधर से भी आया, तो एक एक कॉमन हो गया। तो एक गुने एक हम करेंगे तो एक ही आएगा। अब जो भी हमारा मल्टीप्लाई करके आया, गुना करके आया, हम उसे आपस में जोड़ देंगे और जोड़ने पे जो हमारा आंसर आएगा वही हमारा आंसर हो जाएगा कि वर्ग के अंदर वर्ग कितना है। ठीक है, चलिए अब हम बड़े वाले फिगर में देखते हैं कि हमने इसे कैसे किया है। तो दोस्तों सबसे पहले जो मैंने आपको कहा है कि सबसे पहले हम इसकी नंबरिंग कर लेंगे, तो वन टू थ्री फोर, और इधर से भी वन तो है ही, टू थ्री फोर, और इस तरह से हम लोग इसे लाइन ड्रॉ कर लेंगे। फोर से फोर को मिलाएंगे, थ्री को थ्री से और टू को टू से, और इसी तरह से हम लोग मल्टीप्लाई भी कर देंगे। तो चार गुने चार सोलह, तीन गुने तीन नौ, दो गुने दो चार, और चूँकि एक गुना एक करेंगे तो एक ही होगा। अब इन सबको हम आपस में जोड़ देंगे और जोड़ने के बाद जो हमारा आंसर आया है वो आया है तीस। तो अतः हम कह सकते हैं कि दी गई जो चित्र है इसमें टोटल वर्ग की संख्या कितनी है, तो टोटल वर्ग की संख्या है तीस, थर्टी। चलिए ये तो हो गया दोस्तों कि वर्ग के अंदर हम लोग वर्ग को कैसे ज्ञात करते हैं। अब हम लोग जानते हैं कि आयत के अंदर हम लोग वर्ग को कैसे ज्ञात करते हैं। तो बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों। यहाँ पे मैंने आपको बताने के लिए एक आयत का चित्र लिया है और इसे भी हम लोगों ने नंबरिंग कर लिया, one two three four five six seven. चूँकि नीचे की तरफ सिर्फ दो ही लाइन है तो एक तो हमारे यहाँ पे था ही, हमने यहाँ पे दो को काउंट कर लिया है। अब आयत में आपको गौर बस ये करना है कि जो सबसे आखिरी वाला पॉइंट है, जैसे इधर साइड का जो सबसे आखिरी वाला पॉइंट है कितना है, नंबर सेवन, और इधर साइड का जो सबसे आखिरी वाला पॉइंट है वो कितना है, नंबर टू। हमें कर लेना है इन दोनों को मल्टीप्लाई। हमने कर लिया है मल्टीप्लाई और हमारे पास कितना आ गया है, फोर्टीन आ गया है, ठीक है। अब बच रहा है इधर साइड से हमारा ये वाला पॉइंट वन, ठीक है, और इधर साइड से जब हम आगे बढ़ते हैं तो हमारे पास बच रहा है पॉइंट सिक्स। तो अब हम छः को एक से कर देंगे मल्टीप्लाई तो हमारे पास कितना हो गया है टोटल छः। और जब हम चौदह और छः को जोड़ेंगे आपस में तो वो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी हो जाएगा, बीस हो जाएगा। तो इस तरह से हम कह सकते हैं दोस्तों कि ये जो आयत है इसके अंदर वर्गों की संख्या कितनी है, तो इसके अंदर वर्गों की संख्या है टोटल बीस। हमने क्या किया कि सबसे पहले हमने जो कॉर्नर वाला पॉइंट है उसके नंबर्स को मल्टीप्लाई कर लिया, तो सात गुने दो बराबर हो गया चौदह, और जो यहाँ पे बच रहे हैं इसके बाद वाले पॉइंट वो है इधर से वन है और इधर से कितना है नंबर सिक्स है, तो छः गुने एक कितना हो गया, छः हो गया, ठीक है। और चौदह और छः को हम आपस में जोड़ देंगे और हमारे पास जो टोटल आंसर आया है वो है ट्वेंटी। चलिए एक और एग्जाम्पल लेते हैं और इस बार हम अब चित्र को थोड़ा और बड़ा कर देंगे। तो इस तरह से हम देख पा रहे हैं गाइज कि यहाँ पे जो हमारे पास रो और कॉलम की संख्या है काफ़ी बड़ी है, ज़्यादा है। यहाँ पे हम लोग काउंट कर रहे हैं तो यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ आ रहे हैं, और इधर से जब हम काउंट कर रहे हैं तो वन टू और थ्री। हमें करना क्या है, सबसे पहले कॉर्नर वाले को मल्टीप्लाई करेंगे तो आठ गुने तीन कितना हो गया, चौबीस हो गया। इसके बाद आ रहा है इधर से दो और इधर से आ रहा है कितना, सात, राइट। तो अब हम सात और दो को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ गया है चौदह। अब इधर से हमारे पास बच रहा है नंबर वन और इधर से हमारे पास बच रहा है नंबर सिक्स। तो जब हम छः को एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा छः। अब हम जब लोग चौबीस, चौदह और छः को जोड़ेंगे, ऐड करेंगे तो हमारे पास हो गया चौवालीस। तो अतः हम कह सकते हैं कि इस चित्र में हमारे पास, इस आयत के चित्र में टोटल वर्गों की संख्या कितनी है, तो चौवालीस है।
गाइज आप चाहें तो इसे रीचेक करने के लिए एक एक वर्ग को काउंट करके देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन लिया गया है, ये मैंने आपके लिए लिया है, लेकिन चलिए हम लोग साथ मिलकर इसे सॉल्व करते हैं। इस आकृति में वर्गों की संख्या क्या है? बिल्कुल सही। और आकृति कौन सी है? आयत की है। और अभी मैंने आपको बताया कि आयत में हम लोग वर्ग को कैसे गिनते हैं। तो सबसे पहले हम लोग लास्ट वाले कॉर्नर को उठाएंगे, चार और तीन को गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा? बारह। इसके बाद हमारे पास बचता है दो और इधर से तीन, तीन और दो को जब गुना करेंगे तो हो जाएगा छः। और इधर से हमारे पास बच रहा है वन, इधर से बच रहा है टू, तो एक और दो को जब हम लोग गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा? दो। और इन सबको हमें जोड़ देना है, तो छः और दो आठ और आठ और दो दस की जीरो, हाथ में एक और एक और एक दो। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि दिए गए आकृति में, दिए गए चित्र में टोटल वर्गों की संख्या कितनी है? बीस है। तो दोस्तों ये था आज का हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि आयत के अंदर वर्ग की संख्या को कैसे ज्ञात कर सकते हैं और वर्ग के अंदर आय वर्ग की संख्या को कैसे ज्ञात कर सकते हैं। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.